थुमक चलत राम चंद्र बाजत पैजनिया नमस्कार मैं हूँ रमल जोती शाचार कृष्ण तारा कृष्णा सर्मा आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करती हूं आश्ट्रो तक में और आज जो है राम नौमी और अस्टवी दोनों की शुब कामनाओं के साथ में आज हम आपको बताएंगे कि आज मा भगवती की पूजा अराधना के साथ भगवान सीरी राम की पूजा अराधना के लिए क्या करें खास उपाय इस पर चर्चा करेंगे मगर उससे पहले राश्यों के इंसार आज आपका दिन कैसा रहेगा आज का जो शुब समय है सुबह प्राता कालिन साड़े छे बजे से लेके साथ बच के 35 मिनिट तक का समय रहेगा दान पुन का कुछ भी निकालना चाहते हैं समान निकाल दीजी अच्छा रहेगा प्रात अगली राशी बंद्द सुन रहेगा नंबर दो अबिसस्ट रहेंगे ठोड़ा साइम के लिए थे का संबर के निकला है वरक ठीरे नंबर दो स्बूस्ट आलस बिल्कुल नहीं रहेगा क्योंकि आज आपके अंदर बहुत ज़्यादा खुड़ती रहेगी और लोगों से मिलने जुलने में आज आपका समय वियतीत होने वाला है कुल मिला के यह कह सकते हैं कि मा भगवती की किर्पा आपके ऊपर बहुत अच्छी आज बनने वाली है आर्थिक समस्य आज आज आपकी दूर हो सकते हैं बात करते हैं अपनी अगली राशी अगली राशी है हमारी मितुन राशी मितुन राशी वालों के भाग के पास नंबर क्या कहता है नंबर दो नंबर चार नंबर तीन नौ नंबर निकला है मितुन राशी वालों आज जो ह में अपनी कोई बात को किसी को परमत हो पीए कि जिसकी वज़े से ये विवाद बढ़ जाए तो आज जुह जुहाइभाग्या रहे मांगली कारियों में सिमलित रहने वाले हैं और साथ ही जो कहीं गुमने फिनने भाई दूसरी जगे जाएंगे अपने घर के अलावा भी बाहर किसी दूसरी जगे जो है पूजा पाट के काम में आप जो है सिमलित तो रहेंगे रहेंगे और किसी से मुलाकात आज आपके लिए बहुत अच्छी रहने वाली है बस थोड़ा सा भ्रम से दूर पैसा भी कर सकते हैं परवार के ऊपर गरेंगे मगरकर घ्र्चे का भी योग बंता हुए नजर आ रहा है चलिए बात करते हैं अगली राशी हमारी कंचार्ण क् Commercial आपके पासे नंबर कर निकल नंबरibles 4 दस नंबर 800 निकलाया चलिए अपने बड़ी बुजर्ग लोग है कोई कंव अपका अच्छानक बन्ते बंते ब्लते असा लगेगा सुनने में आएगा आपके काम में कोई अर्चण आजई तो इसकी के बज़े से दील दुखी ना नंबर-된 tirarनि नबर एक नंबर दो सात नम्बर निकला है तुलाराशी वालो आज आप भी बहुत ज़यांत रहेंगे ऋसाथ ही आपकी लिए बता दें कि आज जुए फिर्फिनमे यात्राइं आपकी योग पताते हैं आगली राशी है वरीष्यक राशी वालो के लिए नंबर फाइदा भी होगा और बहर जाने को बादछीत जिसकी चरचा गर में चलेगी जो आपके लिए बहुत ज्यादा उत्तम रहेगी और साथ ही चर्चा वो भी चलेगी जिनके वेभाईक जीवन में बहुत समय से अर्चन आ रही होती है बात चीद कोई रिस्ते नहीं मिल रहे होते हैं तो हो सकता है आज वेभा के संबंद की बाद भी आपके लिए उन्नती होगे चले हम बात क लिए और माता की वैनि अपने परवार के ऊपर आपका खर्चा हो सकता है उनके स्वास्त पर थोड़ा सा यहां पर थोड़ा स्वास्त उनका कम जो नजर आ रहा है इसके अलाबा जो है आपके लिए यह चीज यह भी है कि आज जो है वहान वगरा जब चलाएंगे तो थोड संतान पक्षी की तरफ से तोड़ा सा बहुत ज्यादा प्रशन रहने वाले हो सकता संतान की तरफ से कोई अच्छी खुशकबरी मिल जाए जिनके जीव यह नहीं है हो सकता हो गर्वती महलाएं भी अपने परवार को आज खुशकबरी दें उनके लिए बहुत आज का दिन आज अपने परवार के लोगों के ऊपर आप निकाल सकते हैं तो ऐसा मत करिएगा कि बड़ों के साथ में लड़ाई जगडा करने से आपका सूर्य चंद्रा कम कम जोर हो सकता तो ध्यान दीजेगा ऐसा मत करेंगा हम बात करते हैं अगली राशी अगली राशी हमारी मीन राशी मीन राशी वालों के भाग के पास नंबर निकला नंबर दो नंबर दो नंबर ए बहुत अच्छा रहने मित्र आपके लिए अच्छा भी रहाँ बनने जो योग ओ को बहुत कारी दोनों चीज़ बना सकता है कि जो मित्र है वह बहुत ज्यादा खास मित्र आपका है जो आपके लिए जीवन में बहुत जादा तरखिक रहे अब चलिए हम बताते हैं आज जो है राम नौमी मा अस्ट्वी की पूजा अराधना भी आज के दिन होगी तो मा की पूजा अर सब्सक्राइब करने के बाद में क्या करना है और साथ ही जो है राम नौमी भी है तो शाम तक जो है आज किसी भी मंदिर में या फिर अपने घर में सुन्दर का पाठ करना सुन्दर का पुस्तक का वित्रित करना आज के लिए बहुत जादा उत्तम रहेगा आज के दिन एक रामाड लिया येगा लाल रंके वस्तर में लपेट के अपने परिवार के सुक वस्रम्रदी के लिए खुशाली के लिए पूजा घर में रखना है अपने घर के बहु बेटियों को मानते हैं बहुत जादा महत मानते हैं यह हमें सब विध्या सारी गार्व की प्राप्ति माढतारा की वज़े से ही अमें प्राप्त होती है इस तक में हमारे साद जुड़े रहिए और देखते रहिए से तक मिझे दीजिए जय महादेव 2 झाल वाल